Good morning student, this is Hindi subject. So बच्चों, आप लोग अपनी हिंदी की बुक निकालेंगे और ओपन करेंगे पेज नंबर सिक्स। बच्चों, हिंदी में हम लोग पढ़ रहे हैं पार्ट वन सीखो कविता, और आज हम लोग बच्चों पार्ट वन में कंप्लीट करने वाले हैं लास्ट Exercise. बच्चों, प्रीवियस वीडियो में आपको भाषा ज्ञान कराया गया था, जिसमें आपको question number one two three complete करा दिया गया है। बहुत से बच्चों ने अभी नहीं कंप्लीट किया है, तो वे बच्चे यहाँ से देखकर अपना वर्क कंप्लीट कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो देखते हैं बच्चों कविता से आगे में प्रश्न क्या दिया है। यदि सूरज और हवा अपना काम छोड़कर विश्राम करना आरंभ कर दें तो क्या होगा? बच्चों, ये जो प्रश्न दिया है इसका उत्तर आपको खुद से सोचना है और इसका आंसर आपको अपनी हिंदी की कॉपी में लिखना है। ओके, क्वेश्चंस को एक बार और देख लेते हैं। यदि सूरज और हवा अपना काम छोड़कर विश्राम करने लगें तो क्या होगा? ओके बच्चों, आपका जो उत्तर होगा वो कम से कम एट लाइंस का होना चाहिए। एट लाइंस से कम का उत्तर आप नहीं लिखेंगे। ओके, और बच्चों डेट मेंशन कर लीजिएगा। देखते हैं नेक्स्ट Exercise, कुछ करने को। कुछ करने को में बच्चों आपको टू क्वेश्चंस ऊपर वाले कंप्लीट नहीं करने हैं। ओके स्टूडेंट्स, जब भी आपके स्कूल ओपन होंगे आपको ये प्रोजेक्ट वर्क है, इसे आपको कराया जाएगा। यहाँ पर बच्चों आपको प्रश्न नंबर तीन देखना है। प्रकृति से संबंधित चित्र बनाइए और उसमें रंग भरिए। बच्चों, आपको प्रकृति से संबंधित एक चित्र बनाना है और उसमें रंग भरना है। ये वर्क आपको हिंदी की बुक में ही करना है। ओके, नीचे दिया है आप क्या करेंगे। बच्चों, आपके सामने दो स्थिति दी गई है, तो उस स्थिति में आप क्या करेंगे? तो देखते हैं बच्चों, फर्स्ट क्या है। किसी सुंदर फूल देखकर आप चुपके से तोड़ लेंगे, दूर से ही खड़े होकर देखेंगे, फूल की ओर दोबारा देखेंगे ही नहीं। तो बच्चों, आपको अपना आंसर यहाँ पर सोचकर टिक करना है। जो भी आपका आंसर हो उसके सामने आपको सही का निशान लगाना है। सेकंड दिया है बच्चों, कक्षा में आए नए बच्चों को देखकर आप क्या करेंगे? उसे तंग करेंगे, उससे बातचीत नहीं करेंगे, उससे मित्रता करने का प्रयास करेंगे। तो आपको तीनों ऑप्शन में से जो भी ऑप्शन सही लगेगा उसके सामने आपको सही का निशान लगाना है। और ये वर्क भी आप बच्चों बुक में ही कंप्लीट करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, आई होप बच्चों आपको आज का वर्क समझ में आ गया होगा। Thank you.